तो गाइस जब भी पावर आपको 40 वाट या 60 वाट या जो भी 100 वाट दे रखा है, इसका क्या मतलब होता है? इसका मतलब ये होता है कि जब भी उस बल्ब को आप सपोज 40 वाट का बल्ब है, जब भी उस बल्ब को आप 220 वोल्ट सप्लाई पे प्लेस्ड करेंगे या 220 वोल्ट सप्लाई के साथ अटैच करेंगे तो वो 60 joule of energy each second convert करेगा, डिसिपिएट करेगा, हम ये कह सकते हैं। मतलब आपकी जो सप्लाई लाइन है वो 220 वोल्ट अंडरस्टूड होती है, ये आपको पता होना चाहिए। खैर, लेकिन हमारे पास यहाँ पे जो रिलेशन आ जाता है, हम लोग जानते हैं power equals to V square upon R होता है। और अगर हम यहाँ से आर की वैल्यू देख लें, यहाँ से आर की वैल्यू आ जाएगी आपकी वी स्क्वायर अपॉन पी। इसका मतलब ये है कि अगर वोल्टेज सप्लाई फिक्स है सबके लिए, 220 वोल्ट स्टैंडर्डाइज्ड है, तो हम कह सकते हैं वी तो सबके लिए कांस्टेंट हो गया। इसका मतलब जब आप इस बल्ब ए को 220 वोल्ट पे आप प्लेस करोगे तो 40 जूल एनर्जी हर सेकेंड में डिसिपिएट करेगा, 60 वाला, 60 वाट वाला आपको 60 जूल करेगा और 100 वाट वाला 100 जूल एनर्जी हर सेकेंड में डिसिपिएट करेगा। लेकिन कंडीशन क्या है, सबको 220 वोल्ट पे प्लेस करना पड़ेगा। इसका मतलब कि V constant है। Whenever V is constant तो यहाँ से रिलेशन दिख रहा है कि R inversely proportional to P हो गया। इसका मतलब जिसका पावर सबसे ज़्यादा है या पावर ज़्यादा है तो रजिस्टेंस क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। इसका मतलब जो रजिस्टेंस सबसे कम होगा वो हंड्रेड वाले सी वाले बल्ब का होगा, क्योंकि उसका पावर सबसे ज़्यादा है। अब गाइस हम लोग आते हैं यहाँ पे जो क्वेश्चन में दे रखा है कि ब्राइटनेस आप ये सारे किसी भी वोल्टेज से अटैच किए गए हैं, हमें नहीं पता है ये 220 वोल्ट से ही अटैच किए गए हैं, लेकिन अगर आप 220 वोल्ट एज्यूम कर लेते हो तो भी आंसर आपका आइडेंटिकल होगा। सपोज हम 220 वोल्ट एज्यूम कर लेते हैं, ठीक है। तो अब देखिए जो पहला ऑप्शन दे रखा है आपका, वो दे रखा है brightness of all the bulb will be same. गलत बात है, पहला वाला 40 जूल एनर्जी डिसिपिएट करेगा, वो लेस ब्राइटर होगा, 60 वाट वाला ज़्यादा ब्राइटर होगा और 100 वाला सबसे ज़्यादा ब्राइटर। इसका मतलब ऑप्शन ए आपका क्या हो गया, इनकरेक्ट हो गया। Now brightness of bulb A be maximum, गलत है गाइस, क्योंकि सी का मैक्सिमम होना चाहिए। यहाँ पे अगर हम करेक्ट सेंटेंस की बात करें तो brightness of bulb C will be maximum होना चाहिए, ये भी गलत हो गया। Brightness of bulb B will be more than A, B more than A गलत है, हाँ सही है, सही, सॉरी सही है, ये बी सिक्सटी वाट करेगा और सिक्सटी जूल पर सेकेंड करेगा और वो फोर्टी जूल पर सेकेंड करेगा, इसका मतलब ये ज़्यादा ब्राइटर नज़र आएगा। गाइस डी को भी देख ही लेते हैं, brightness of bulb C will be less than B, ये गलत है, सी मोर देन बी होना चाहिए था, ये भी ऑप्शन गलत हो गया। गाइस आपको कमेंट करना है या आपको बताना है कि अगर इन्हीं बल्ब्स को हम सीरीज़ में प्लेस कर दें तब इन्हीं चार ऑप्शन को इन्वेस्टिगेट करोगे, आप बताओगे कौन-कौन सा ऑप्शन सही है।